हेलो साथियो नमस्कार स्वागते आप सभी का कैसे हैं आप सब वेलकम एवरिवन मुझे एक बार प्लीज आप सब कन्फर्म करें मेरी आवाज आपके पास आ रही है क्या मेरी आवाज आप सभी के पास पहुँच रही है मुझे बताइए आप सब ठीक चल ला है सब कुछ चली अगर क्लियर है तो कहानी को स्टार्ट कर लेते हैं और बात करेंगे बहुत ही महातपूर सवालों की जो आपके एक्जाम के लिए जरूरी है पहले मुझे ये कन्फर्म करें क्या मेरी आवाज आपके पास अच्छे से आ रही है सब ठीक चल ला है कोई दिक्कत तो नही ह चली बटा गुड यूनिंग एवरिवन और स्टार्ट करेंगे सवाल अमर एक से पहला सवाल आपके स्क्रीन पर है बात करेंगे डियाडियों की डियाडियों ने पाइथन 5 मिसाइल का सफल परिक्षड किया था अत्याधूरिक मिसाइल किस प्रकार की मिसाइल है ये जो से सता पर मार करने वाली मिसाइल आपके पास option है आप एक बार जरा ठीक तरीके से देख लें और उसके बार बताएं मुझे कि क्या जवाब होगा सभी के लिए important रहेगा welcome everyone बताए बिटा क्या answer देंगा चली हो गया भाई तो पहले सवाल के जवाब पे अगर हम बात्चित करते हैं तो आपका B सही है भीटा यह आपको ध्यान में रखना है हवा से हवा में मार करने वाली मिसाइल क्या जवाब होगा आपका यहाँ पे जो correct answer है वो भाई B है यह आपको अच्छे से दिमाग में सेट करके रखना है चली अगला आईए अगला सवाल है प्राचीन भारत में बिहार में बिहार किस नाम से famous हुआ करता था हम यहाँ पे बिहार की ही बात करेंगे और बिहार को आप पहले किस नाम से जानते थे आपके लिए यह सवाल है जो आपको बताने का प्रियास करना है बहुत important है नालंदा, पाठली पुत्र, मगद और तक्षिसिला तो दो नंबर रहेगा important है आप सभी बताने का प्रियास करें तो प्राचीन समय में बिहार जो है आपका मगद के नाम से famous था और आप गलतियां करते हैं यह जो पाठली पुत्र है यह पठना का नाम है ध्यान रखें जो वर्तमान में पठना है उसे पहले पाठली पुत्र कहा जाता था लेकिन बिहार को मगद बोलते थे next आपको अताना है चैडलर गुड गवर्नेस इंडेक्स की बात करेंगे यनि की CGGI 2021 में कौन सा देश सीस पर आपको दिखा यह आपके लिए सवाल नार्वे, स्वीडेन, फिल्लैंड और ग्रीस सवाल एक कौन सा देश आपको सीस पर दिखा मतलब उपर दिखा नार्वे, स्वीडेन, फिल्लैंड और ग्रीस तो तीन नंबर सवाल के जवाब पे अगर हम बात्चीत करते भी है तो आपका अंसर क्या आएगा आपका अंसर आएगा फिल्लैंड आपको यह अच्छे से याद रखना है एक सवाल आपको कमेंट करके बताना है सफेध हाथियों की भूमी आप किसे कहते हैं या हजारों जीलों की भूमी आप किसे कहते हैं या आपके लिए सवाल रहेगा सफेध बहुत इंपोर्टन रहेगा सफेध हाथियों की भूमी आप किसे कहते हैं यहाँ जारों जीलों की भूमी आप किसे क्या तो दोनों के अंसर अलग-अलग है दोनों आपको बताना है फिल्लेंट थाईलेंड चलिए आगे पर तेगला सवाल नेक्स्ट आपको बताना यह है राश्टपती अथवा समझना भाया राश्टपती और उपराश्टपती की अनुपस्थिती में कौन है जो कारिभार समालेगा बहुत इंपोर्टेंट है राश्टपती और उपराश्टपती की अनुपस्थिती में कौन है जो कारिभार ग्रहण करेगा या कौन है जो कारिभार समालेगा यह आपके लिए सवाल ह आपके लिए important भी रहेगा चार नंबर के answer की बात करेंगे तो आपका जवाब होगा A. सरवोच नयायले का मुक्क नयायदीज जो होगा वो इनके पद को ग्रहन करेगा बहुत important रहेगा अच्छा राष्टपती आपका किस article में आता है और उपराष्टपती आपका किस article में आता है ये दोनों ही सवाल आपको बताने है जल्दी बोलो भाई फटाफट राष्टपती आपका article 52 में आता है और उपराष्टपती आपका जो है वो article 63 में आता है ये आपको अच्छे से याद रखने बोलने नहीं है दोनों ही important सवाल रहेंगे clear है अगर clear नहीं है तो बेटा उपर तीन dot बने होंगे dot पर आपको click करना है click करते ही जैसे आप quality पर आएंगे quality के बाद आपको advance करके उसकी quality को 720 कर ले रहे है आपका अपने आप से बढ़ जाएगा सबज गए आप? चलि नेक्स आईए सवाल है time magazine की 2021 की 100 सबसे प्रभावसाली कंपरियों की सूची में किस e-learning platform को सामिल किया गया है? बतावई by juice जो भी आपके पास लिखा हुआ है आपको जवाब यहाँ पे बड़े ही ध्यान से देना है time magazine 2021 की बात करेंगे तो 100 में किसको सामिल किया गया है? अगर यह सवाल बनेगा तो 5 के answer की बात करेंगे by juice बिटा आपको अच्छे से याद रखना है क्या? by juice आपके लिए important है बहुत important चलि आगे बढ़ते हैं अगला सवाल भारत में आजादी से पूर्व नौसेना का विद्रोग का वुआ था यह आपके लिए सवाल रहेगा भारत में आजादी से पूर्व नौसेना का विद्रोग का वुआ था यह आपको बताने का प्रयास करना है 1933 1949 1942 1946 क्या जवाब देना चाहेंगे आप आजादी से पूर्व नौसेना का विद्रो आपके लिए important सवाल रहेगा सभी लोग बताओ भई फटाफट क्या answer होगा 6 के उत्तर की बात करेंगे 1946 संभिधाल सवा की पहली बैठक किस date में हुई थी आपको बताना है संभिधाल सवा की पहली बैठक जो है वो कब और किस date में हुई थी आपके लिए काफी महतपूर सवाल बताओ भई 9 दिसंबर 1946 बहुत important है ये पहली बैठक है आपको बताना है forward vlog की स्थापना कब हुई थी और किसके द्वारा हुई थी ये भी आपके लिए सवाल रहेगा स्थापना 1939 किसके द्वारा हुई थी जब भी ये सवाल आपसे पूछेगा तो आपका answer क्या हैगा भई सुबास चंद्रबोस योजना आयोग के पहले उपाद्यच कौन माने जाएंगे योजना आयोग के पहले उपाद्यच कौन माने जाएंगे साथ नमबर रहेगा उत्तर हो जाएगा गुलजारी लाल नंदा क्या जवाब होगा भई गुलजारी लाल नंदा पीटी नहरू हमारे देश के प्रधान मंत्री कब से कब तक रहे हैं पीटी नहरू हमारे देश के प्रधान मंत्री कब से कब तक रहे हैं 1947 यानि के देश आजाद होने से लेकर मरत्यु तक 1964 में इनकी मरत्यु हुई तब तक ये अमारे देश के प्रधानमंत्री के रूप में काम करते हैं ये आपके लिए काफी मातपूर रहेगा निवन में किस संगीत वादियंत्र के साथ प्रसिद संगीतकार अरविंद पारिक जुड़े हुए हैं आपने नाम सुना होगा अरविंद पारिक का इनका संबंद आप किस से मानेंगे इंपोर्टेंट रहेगा सितार, गिटार, बासुरी या तबला सितार होगा, गिटार होगा, बासुरी होगा या तबला होगा आपका जवाब होगा सितार आपको बतारा एक सवाल और है तबला और सितार के जनक कौन माने जाते हैं तबला और सितार के जनक कौन कहे जाते हैं या कौन माने जाते हैं तो बहुत अच्छे से आप इसे याद रखिएगा भूलिएगा नहीं तबला और सितार के जनक अमीर खुसरों कहे जाते हैं स्वेज नहर के खुलते ही निमलिकित में किसके बीच दूरी या समुद्री यात्रा का मार्ग छोटा हो गया स्वेज नहर के खुलते ही निमलिकित में किसके बीच की समुद्री यात्रा का मार्ग जो है वो छोटा हो गया लंदन चन्नाई, निव यार्क लंदन, लंदन पेरिस, लंदन और केप अप गुड हो क्या अंसर देंगे आप, नो नमबर तो यह आपके लिए काफी महत्रपूर रहेगा और यहाँ पे आपका जो उत्तर रहेगा वो लंदन और चन्नाई सही है आपको लंदन और चन्नाई दिमाग में अच्छे से सेट करके रखना है, गूलना नहीं है राजस्थान की सीमा कितने राज्यों की सीमा को इसपर्स करती है आपकी जो राजस्थान की सीमा है, वह कितने राज्यों की सीमाओं को इसपर्स करेगी दस नमबर रहेगा बेहद महत्रपूर सवाल है तो राजस्थान की सीमा पाँच राज्यों को इस पर्स करी कि भई कितने हैं पाँच मुंबई इंडियन्स ने आईपियल के खिताब कितनी बार अपने नाम किये हैं कुम्बई इंडियंस ने आईपियल के खिता अब कितरी बार अपने नाम किये हैं 25 बार किये हैं याद रखेगा कई बार आप से पूछा गया और पाचों बार कप्तान थे रोहित सर्मा रोहित सर्मा और ये समय था दोहजार तेरा का और ये समय था दोहजार पंदरा का और ये समय था दोहजार सत्रा का और ये समय था उन्निस का दोहजार उन्निस का और ये समय है दोहजार बीस का जब ये पाच बार इन्होंने ये किताब दीता है आप इसे याद रखिएगा चलिए आगे बढ़ेंगे अगला सवाल वर्दमान महावीर किस गरतंत्र में से थे आपको बताना है भगवान महावीर के विशे में बात करेंगे किस गरतंत्र से संबंदित थे महावीर का मूल नाम वर्दमार ही था तो वर्दमान महावीर कहिए या भगवान महावीर कहिए बात एक ही है उत्तर की बात करेंगे लिच्छ भी यहाँ पर आपका सही है भगवान महावीर कौन से नंबर के तीर्थंकर माने जाते है यह जो आपके भगवान महावीर है ये कौनसे नंबर के तीर्थंकर कहे जाते हैं तो 24 में नंबर के तीर्थंकर कहे जाते हैं या आप ये कहिए लास्ट नंबर के तीर्थंकर भी यही कहे जाते हैं ठीक है वाई तो आपको ये भी द्यान में रखना है सामवेद का उपवेद गंधर वेद के रचैता कौन है यह आपको बताना है भाई क्या उत्तर देंगे आप सामवेद का उपवेद गंधर वेद के रचैता बताए बिटा उत्तर की बात करेंगे बारतमुनी का नाम आपने सुना होगा बहुत important है आपके लिए अगला सवाल है भारतिये जीवन बीमा निगम की स्थापना कब की गई थी भारतिये जीवन बीमा निगम की स्थापना जो है वह कब की गई थी सितंबर 1956, सितंबर 1954, सितंबर 1965, सितंबर 1950 बहुत इंपोर्टेंट रहेगा आप सभी को प्रयास करना बताना है तो सितंबर 1956 यहाँ पर आपका करेक्ट अंसर द्यान लखेगा यह भारतिय जीवन बीमा निगम की स्थापना है जो आपको याद होनी चाहिए विल्कुल आप इसे भोले न डॉक्टर अब्दुल कलाम दोरा लिखी गई आत्मकथा कौन सी है एपी जे अब्दुल कलाम के दोरा लिखी गई आत्मकथा आप कौन सी मानेंगे विंक्स ओफ आयर, नेशन प्राइड या तन्नीलम देसम पेरीडू या इन में से कोई नहीं ये आपके लिए बहुत इंपोर्टेंट रहेगा आपको बताने का प्रयास करना है डॉक्टर अब्दुल कलाम दोरा लिखी गई आत्मकथा का नाम बताई फटीन के जवाब की बात करेंगे या आपका अंसर यहाँ पे ए हो जाएगा इसे आप अच्छे से याद रखेगा इन में से कौन सा देश चारो तरफ से धर्ती से गिरा हुआ है इन में से कौन सा देश है जो चारो और से धर्ती से गिरा हुआ है भारत, चाइना, पाकिस्तान और भोटान इन में से कौन सा देश है जो चारो और से धर्ती से गिरा हुआ है तो फटीन के अंसर की बात करेंगे भोटान भई द्यान रखेंगे आप भारत का नियूंतम जनसंख्या गनत्वाला राज्य कौन सा माना जाता है सूला भारत में नियूंतम यानि कम से कम जनसंख्या गनत्वाला राज्य कौन सा कहा जाता है या कौन सा माना जाता है तो याद रिखेगा आपका उत्तर यहां पे अरुडाँचल प्रदेश सही है क्या सही होगा अरुडाँचल प्रदेश आपका जवाब यहां पे सही है और ये आपको याद भी रखना है किस इस्थान पर आप राश्ट्य न्याईक अकादमी इस्थित देखते हैं काफी important सवाल रहेगा बताना आपको कि निमलिकित में किस इस्थान पर राश्ट्य न्याईक अकादमी आप देखते हैं पुड़े दिल्ली जैपूर और भोपाल सत्रा नंबर सवाल है 17 जवाब की बार किया जाए तो आपका भोपाल करेक्ट है पिंक सिटी आप किसे कहते हो बताईए पिंक सिटी आप जैपूर को कहते हैं गुलाबी नगरी दिल्ली आपका किस नदी के किनारे हैं बताईए यह जो आपका दिल्ली है आपको किस नदी के किनारे दिखाई पड़ता है तो यहाँ पर आपको याद रखना दिल्ली जो आपका है वो आपको यमुना के किनारे दिखाई पड़ता है नेक्स्ट निम्लिकित में कौनसी नहर बाल्टिक सागर को उत्री सागर से जोडने का काम करती है इन में से कौनसी नहर है जो बाल्टिक सागर को उत्री सागर से जोडने का काम करती है इंपोर्टेंट रहेगा आपके लिए 18 के जवाब की बात करेंगे आपका सही हो जाएगा C मतलब कील आपको याद रखना है ये आपके लिए काफी महातपूर भी है और कई बार पूछा भी गया है स्वैज नहर को बनने में कितने साल लगे और कब से कब तक ये बनी तो स्वैज नहर को बनने में दस साल का समय लगा 10 एर आपको बताना है कब से लेकर कब तक ये बनी चलिए important बिश्ट में सबसे लंभी समुद्री तटवाली हटसन की खारी किस देश में है सबसे लंभी समुद्री तटवाली हटसन की जो खारी है वह आप किस देश में इसते देखते है है आपको सबसे लंबी समुद्र तट वाली हटसर की खाड़ी चलिए 19 के एंसर की अगर बाच्चित यहाँ पर हम करेंगे भी बहुत इंपोर्टेंट रहेगा आपके लिए उत्तर हो जाएगा डी कनाडा कनाडा छेत्रफल के आधार पर कौन से स्थान पर आता है कनाडा छेत बिल्कुल सेगेंड पर आता है 21 दिवस कब मनाया जाता है आपके लिए सवाल रहेगा 21 दिवस कब मनाया जाता है यह आपके लिए सवाल है आपको बताने का प्रियास करना है बहुत इंपोर्टेंट रहेगा 20 नंबर के जवाब के अगर बात करेंगे भाई तो यह आपका 21 मार्च में होता है 21st मार्च आप पुरुस दिवस कम मनाते हैं हमारे यहाँ पे पुरुस दिवस कम मनाया जाता है बताईए पुरुस दिवस आप कम मनाते हैं बहुत इंपॉर्टेंट 19 दवंबर को मनाते हैं आप 144 दिवस कम मनाते हो भाई बताईए कि आप सोचाले दिवस कम मनाते हैं कमेंट करके बताईए आप प्रत्वी दिवस कम मनाते हैं सोचाले भी उन्निस नॉम्बरी होगा आपको बताना ये है कि आप प्रत्वी दिवस कम मनाते हैं और एक और साहल बताईए आप जल दिवस कम मनाते हैं ये नीचे कमेंट बॉक्स में आपको जरूर लिखना होता है किस महासागर में दीपों की संख्या सरवारिक बानी जाती है किस महासागर में दीपों की संख्या आप सबसे ज़्यादा मानते है 21 नमबर रहेगा इंपॉर्टेंट है तो भईया याद रिखेगा प्रसांत महासागर में सबसे ज़्यादा दीप है और प्रसांत महासागर में दीपों की संख्या आप सबसे ज़्यादा मानते हैं सिंदुगाटी सबिता का नवीन्तम इस्थल आप इनमे से कौन सा मान सकते हैं? यह आपके लिए काफी इंपोर्टेंट है आपको याद भी रखना है बैंका बड़ोदा की स्थापना कब की मानी जाती है? मानी जाती है कौन मताएगा टुविटा बैंक का बड़ोधा की जो इस्थापना है वो आपका 1908 1908 की कही जाती है 1908 की मानी जाती है कॉंग्रेश का सूरत अडिवेशन कब हुआ था कमेंट करिए कॉंग्रेश का सूरत अडिवेशन कब हुआ था बताई है चलि आगे बढ़ते है MC मेरी कॉम इनमें से कौन सा खेल खेलती है मेरी कॉम का संबंद आप इनमें से किस से मानते है चलि मेरी कॉम का संबंद आप बॉक्सिंग से मानते हैं याद रखे किस से मानते है बॉक्सिंग से और मेरी कौम का संबन्द किस राज इसे है आपको ये कमेंट कर देना है नीचे भारत में सहेकारिता को प्रांती विशे कब बनाया गया ये बताने आपको जवाब की अगर हम बात करते हैं भाई तो आपका अंसर क्या हो जाएगा आपका अंसर 1919 हो जाएगा बेटा क्या हो जाएगा 1919 अच्छे जलिया वाला बाग हत्या कांड आपको बताना है कब हुआ था जलिया वाला बाग हत्या कांड कव की कहानी है बताए तो भई 13 अपरेल 1919 की महा घटना भी आपको दिमाग में रखनी है एक सवाल आपको और बताना है कि दिये गए ऑप्शन में कॉंग्रेस का लाहॉर अधिवेशन जो बड़ा फेमस हुआ इन में से कब हुआ था कॉंग्रेस का लाहॉर अधिवेशन 1929 में हुआ था 1929 प्रथाम आम चुनाओ लगबग कब के मान सकते हैं आप पहले आम चुनाओ आप 1951 के मान सकते हैं कोई गलती नहीं है भारत पर आक्रमड करने वाला पहला यूरोपी सासक कौन माना जाता है भारत पर आक्रमड करने वाला पहला यूरोपी सासक कौन सा कहा जाता है या कौन सा माना जाता है तो यूरोपी सासक यहाँ पे आपसे पूछा गया है आपका उत्तरोगा सिकंदर महान या अलेक्जेंडर आपको ये दिमाग में बढ़िया सेट रखना है द्यानक ना महमूद गजनवी का भारत पे आकरमण आपका मानते हैं या महमूद गजनवी का भारत में सबसे प्रसिद्ध आकरमण बताईए हलाकि गजनवी ने भारत में 1001 से लेकर 1027 तक 17 बार आकरमण किये हैं लेकिन सबसे फेमस आक्रमड इनका 1925 वाला माना जाता है जब ये सोमनाथ मंदिर को लूट ले जाते ये इनका सबसे फेमस आक्रमड है निमलकित में किसने महिला आर्ष समाज की स्थापना पूढे में करी निम्नलिकित में किस महिला ने आरिसमाज की स्थापना पूरे में करी उत्तर की बात करेंगे उत्तर हो जाएगा पंडित रमावाई क्या हो जाएगा पंडित रमावाई यह आपको याद रखना है बूलना नहीं है आपको मालूम है एवरिस्ट की चोटी पर पहुचने वाले दो सबसे पहले वेक्टी एडमंड हिलेरी और तेंजिंग नोर्गे थे इनके द्वारा यह विजे कब प्राप्त की गई आपका सवाल है आपके स्क्रीन पर है और ट्वंटी एड के जवाब की बात करेंगे उन्नी सो तिरपन में इन्होंने ये कर दिखाया इसरो की स्थापना कब हुई थी और इसरो का मुख्याले कहा है कमेंट बॉक्स में लिखिए इसरो की स्थापना कब हुई थी और इसरो का मुख्याले कहा है ये दोनों ही सवाल लीचे कमेंट बॉक्स में लिखना है आपको 1969 बैंगलोर कहएगा परमाडू विद्धुत सहियंत्र आप कहां देखते हैं कहएगा परमाडू विद्धुत सहियंत्र जो है वो आप कहां पर देखते हैं तो कहएगा आप करनाटक में देखते हैं अगर हम देखेंगे तो आपको बताना ये है कि पुस्कर जहां ब्रह्माजी का फेमस मंदिर है वह इनमें से किस राज में आपको दिखाई पड़ेगा। पतंजली द्वारा लिखा गया महाभास से निम्नलिकित में किस पुस्तक पर लिखी गई टीका है। पतंजली द्वारती का सितंबर 2020 में निधन हो गया था। इनका संबन्द किस से था तो आपको याद रखना है बड़ा इंपोर्टेंट रहेगा। 31 के जवाब की बात अगर हम करते हैं तो आपका एड़नीर मट सही है ध्यान अखेटी। बारत के संबिधान में मौली का दिकार मूल संबिधान का हिस्सा था। चौते संसोधन के द्वारा जोडे गए थे, संसद के द्वारा 1952 में जोडे गए थे या 42 संसोधन के द्वारा जोडे गए थे यह आपका 32 सवाल है, अजन सर की बात करेंगा, यहाँ पर आपका एस दियान के है। विक्रमादित ने अपनी दुतिय राजधानी कहा बनाई विक्रमादित ने अपनी सेकेंड राजधानी कहा बनाई 33 नंबर रहेगा उत्तर की बात करेंगे और जैनी विल्कुल सही कह रहे हैं आप लो और नालंदा बिस्विद्याले आप कहां रेखते हैं कमेंट करके एक बार है चलिया आगए बढ़ते को भूँआ Fine कि विस्व का सबसे उचा जन प्रोपात कौने मानते हैं आपको बताना है, विस्व का शबसे उचा जो जल प्रोपात है वह आपकौन मानते से तो ये भी आपको याद रखना है 34 के जवाब की बात किया जाए तो आपका एंजिल जलप्रपार सही उत्तर हो गए यहाँ पे और यह आपका विश्वका सबसे उचा है उत्तर पूर्वी सीमान्त रेलवे का मुख्याले आपने बताना है कि कहां पे है उत्तर पूर्वी सीमान्त रेलवे का मुख्याले आपसे अगर पूछेगा कहां पे है तो आप क्या अंसर करेंगे विलासपूर, कोलकाता, माली गाउं या फिर गोरकपूर यह आपके लिए बहुत इंपॉर्टेंट रहेगा, 35 नमबर सवाल रहेगा, सभी लोग बताने का प्रयास करिए तो माली गाउं आपका उत्तर यहां पे बिलकुल सही है, बिलकुल करेक्ट है, आपको याद रखना है अच्छा, भारत का टॉली वोड किसे कहा जाता है बदाई बहुत इंपॉर्टेंट रहेगा, बिलकुल माली जाएगा आपकी बात आसवान बांध किस नदी परिस्थित है बताईये यह जो आपका आसवान बांध है वहाँ किस नदी परिस्थित है बताईये 36 उत्तर आपका यहाँ पर देखा जाए तो भाईया नील नदी करेक्ट है क्या होगा नील नदी संसार की सबसे लंबी नदी है इसके लंबाई सारे छाचट सो किलोमीटर है 6650 किलोमीटर एप्रॉक्स बारती समिधान की प्रारूप समिध के अध्यच कौन थे बारती समिधान प्रारूप समिध के अध्यच कौन थे डॉक्टर भीमराव अमबेडकर डॉक्टर आजेद प्रसाद आचारे करपलानी आचारे नरेंदर देव 37 के जवाब की गणम बाच्चित करेंगे तो आपका एस ही हो जाएगा भाई यह आपके लिए काफी महतपूर रहेगा आपको यार भी रखना है बोलेंगे नहीं आप सब चलिए आगे बरते हैं अगले महतपूर सवाल की तरफ वर्दमान ट्रॉफी का संबंद आप किस से मानते हैं वर्दमान ट्रॉफी का संबंद आप कुस्ती से मानेंगे मुक्यबाजी से मानेंगे भारतोलन से मानेंगे या कबड़ी से मानेंगे आपके लिए इंपोर्टेंट रहेगा आपको ध्यान से बताना है तो भई वर्दमायन ट्रोफी का जो सम्बंध है आप सभी को बता रहे का प्रियास करना है भारत तोलन से मानें गए आप किससे बानेंगे भारत तोलन से मानेंगे चलो भई आपने पताना है कबड़ी में खिलारियों के संक्या कितनी होती है सवाल है आपके लिए कबड़ी से कबड़ी में खिलारियों की संख्या कितनी होती है तो याद रखेगा कबड़ी में खिलारियों की संख्या साथ होती है और कबड़ी का जो गेम है वहां कितने मिनट का होता है आपको बताना है कबड़ी का जो गेम है वह कितने मिनट का होता है आपको बता रहा है तो ये आपके लिए काफी मैतपूर रहेगा चलिए आगे बढ़ते हैं बारतिये स्वतंतरता दिवस के आउसर पर प्रधानमंत्री तिरंगा कहां फैर आते हैं स्वतंत्रता दिवस के औसर पर प्रधानमंत्री तिरंगा कहां फैर आते हैं लालकिला संसत भवन राश्पती भवन या इंदी आगे यह आपके लिए बहुत इंपोर्टेंट रहेगा भाई ध्यान से बताई 39 नंबर सवाल है सबी को बताना है अंसर की बात करेंगे सबका आना चाहिए उत्तर हो जाएगा लालकिला अच्छे आपने बताना है दिल्ली के लालकिले का निर्मार किसने कराया था और आगरा के लालकिले का निर्मार किसने कराया था बताने का प्रयास करिए दिल्ली के लाल किले का निर्मार किसने करवाया था और आगरा के लाल किले का निर्मार किसने करवाया था ये दोनों ही आपको याद रखने हैं साजहा दिल्ली आगरा अकबर राज की आकस्मिक्ता निधी किसके द्वारा संचालित की जाती है बारत के परणानमंत्री, मुख्यमंत्री, भारत के राष्टपती या राजिके राजिपाल क्या जवाब होगा आकस्मिक्ता निधी के बारें बात करेंगे भारत के राजिपाल के दौरा देश का प्रथम नागरिक कौन होता है बताईए देश का जो पहला नागरिक है वो राश्टपती होता है तीनों सेनाओं का सेनापती राश्टपती होता है बारत का पहला उपग्रे आरेबट कब छोड़ा गया था बारत का पहला उपग्रे जिसको आप आरेबट कहते हैं ये कब छोड़ा गया था 1972, 74, 75, 70, 41 नमबर सवाल रहेगा तो आपको ये भी अच्छे से आज रखना है आरभाट 1975 में कब 1975 में आपके लिए बहुँ बहुँ इंपोर्टेंट रहेगा ये भी सुर्यास्त का नियम किस भूमी व्यवस्था से संबंदित माना जाएगा आपका जो सुर्यास्त का नियम होगा वो आपकिस भूमी व्यवस्था से संबंदित कहा जाएगा या माना जाएगा तो ये आपका 42 नमबर सवाल रहेगा आप सभी को बताना है उत्तर हो जाएगा स्थाई बंदोबस्त बेटा क्या हो जाएगा स्थाई बंदोबस्त इंपोर्टेंट रहेगा खजुराहो का प्रसिद कदरिया महादियो मंदिर किसके द्वारा बनवाया गया था खजुराहो का प्रसिद कदरिया महादियो मंदिर जो है वहाद किसके द्वारा बनवाया गया था जैसक्ती, नर्सिंग वर्वन, विद्याधर जो भी है बताईए 43 नंबर सवाल उत्तर की बात करेंगे यहाँ पे आपका अंसर हो जाएगा विद्याधर आपको याद रखना है आए आगे वरतेकला सवाल निमलिकित में किस परवतमाला को सयादरी के नाम से जाना जाता है किस परवतमाला को सयादरी के नाम से जाना जाता है सत्पुडा, पस्चमी घाट, पुर्वी घाट, रावली किस परवतमाला को सयादरी के नाम से जाना जाता है विटा तो यह आपका 44 नमबर का सवाल है उत्तर की बात करेंगे आपका पस्चमी घाट हो जाएगा सबसे पुरानी परवस रंखला कौन सी कही जाती है बताईए सबसे पुरानी परवस रंखला कौन सी कही जाती है तो याद रखिएगा आपकी जो अरावली है ये सबसे पुरानी पर्वस रंखला कही जाती है मोहनी अट्म किस राजी का फेमस माना जाता है बताई YOUR आपका जो मोहनी अट्म है ये किस राजी का फेमस माना जाता है केरला, तमिल्नाडु, आंधरा प्रदेश और करनाटर 45 तंबर सवाल है उत्तर की बात करेंगे केरला सही इसे देव नरत्य भी कहा जाता है याद रखेगा मुहनी अट्टम को देवताओं का नरत्य भी कहा जाता है कथक कली कि सराजी का फेमस है कमेंट करके बताईए कथक कली किसराजी का फेमस है आपको कमेंट करके बताना है सभी को याद केगा कुछी पुडि या अंद्रा प्रदेश का फेमस है और कई बार आपसे पूछा है और भारत नाट्यम कहा का फेमस है कमेंट करके बताएं आप सब भारत नाट्यम किस राजी का प्रसिद्ध है तो याद रखिएगा कि आपका जो भारत नाट्यम है वो तमिल नाडू का फेमस है और आपका यच्छगान किस राजी का फेमस है ये भी आपको कमेंट करके बताना है आपका जो यच्चगान है वह किस राजिका प्रसिद्ध है तो ये भी आपको अच्छे से याद रखना है करनाटका का फेमस है कोपोसर मुक्त भारत का लच्छ हमने कब तक रखा है कोपोसर मुक्त भारत का जो लच्छ है वह हमने 2020 तक रखा था दोजार पच्चिस तक रखा है या दोजार बाइस तक रखा है दोजार बाइस तक भारत को पोसर मुक्त होगा ऐसा हमारा लच्छे है पंचायती राज दिवस कब मनाया जाता है मेरी लाल आपका जो पंचायती राज दिवस होता है वो 20 अपरेल में होता है 22 अपरेल में होता है 24 अपरेल में होता है या 26 अपरेल में होता है 47 के जवाब की बात करेंगे आपका 24 अपरेल यहाँ पे सही है और आपने बताना है कि 22 अपरेल को आप कुछ मनाते हैं क्या 22 अपरेल को अगर आप कुछ मनाते हैं तो बताएए क्या मनाते है फिलाल आगे बढ़ते हैं अंगला सवाल हैदराबाद का प्रसेद दिस्थल है चार मिनार या सालार जंग कौनसा है जो आपको हैदराबाद में दिखाई पड़ेगा आपको हैदराबाद में क्या दिखाई पड़ेगा या आपके लिए सवाल रहेगा चार मिनार सालार जंग या फिर दोनों से ही है तो 48 नमबर सवाल के जवाब की बात करेंगे आपका C करेक्ट है आपको याद रखना है आप चार मिनार भी यही देखते हैं और सालार जंग भी यही देखते है निम्न में अखाद फसल कौन सी है गेहूं बाजरा जूट और चा पारते नहीं हैं, याद रखेगा, क्योंकि टोटल पैदावार में यूपी आगे है, बाजरे की टोटल पैदावार में आपका राजस्थान आगे है, जूट की टोटल पैदावार में आपका वेस्ट बंगाल आगे है, और चावल की टोटल पैदावार में भी आपका ये फसल के अंतरगत आएंगी जो आपको याद रखना है समझ गए बिटाब चलिए आगे बढ़ते हैं और अपने आखरी सवाल के साथ विराम लेते हैं एरावी कुलम रास्टी उद्ध्यान आप कहां पर देखते हैं एरावी कुलम रास्टी उद्ध्यान जो है वो आप कहां पर देखते हैं पचास नमबर का सवाल रहेगा उत्तर की बात अगर हम करेंगे तो आपका ए हो जाएगा केरला बांदी पूर रास्टी उद्ध्यान आप कहां देखते हैं बताइए एक रास्ति उद्ध्यान है जिसको आप बांधी पूर रास्ति उद्ध्यान कहते हैं इसे आप कहां पर देखते हैं चले एक सवाल आपको और कर देना है जो बच्चे पहली बार क्लास में जुड़े है वीडियो को लाइक कर दे जिससे आपकी एटंडेंस लगती रहेगी गिर रास्ति उद्ध्यान असी आई सेरो के लिए फेमस है कहां परता है गिर रास्ति उद्ध्यान जो कि फेमस है असी आई सेरो के लिए ये कहां पर पढ़ेगा ये आपके लिए सवाल है और इसी के साथ में हम बेराम लेंगे क्योंकि ये हमारा अंकिम सवाल ठीक है भाई आई इसके अत्रेक्ट में अगर आपने अभी तक SSE का प्लस जॉइन नहीं किया है भाई तो आज ही जॉइन कर लीजिए जॉइन करने के बहुत सारे फाइदे है सबसे पहला फाइदा आपको इंडिया के टॉप एजुकेटर से पढ़ने का मौका मिलता है जो भी आपको टॉप एजुकेटर पढ़ा रहे है आप उनसे पढ़ पाते हैं और अपनी तैयारी को अच्छा कर पाते है उनके जो भी बैच चल रहे हैं आप उन्हें जोईन कर पाते हैं जो भी बैच आने वाले हैं आप उन्हें जोईन कर पाते हैं और जो भी बैच पूरे हो चुके हैं आप उन्हें भी जोईन कर पाते हैं तो बहुत सारे लाब हैं अगर आप Unacademy Plus जोईन करते हैं ssc plus join करते हैं तो आपके hit में है यहाँ पर आप अपने doubt को खुछ से clear कर सकते हैं जिस सवाल में doubt है उसका photo click करना है और यहाँ से आप अपने doubt को clear कर पाएंगे तो यह भी आपके लिए अच्छा है आप चाहें तो यह कदम भी उठा सकते हैं raise hand नमक एक नया feature एड हुआ है जिसमें आप क्या कर सकते हैं अपने favorite educator से बातचीत कर सकते हैं समझ रहें आप सब और यह आपके बहुत सारे offers हैं अगर आप 24 मन्त का plus एक साथ मिलेंगे तो आपको 8 महिने और extra मिलेगा अगर आप 6 महिने का plus लेते हैं तो आपको 2 महिने और extra मिलेगा अगर आप 12 महिने का plus लेते हैं तो आपको 4 महिने और extra मिलेगा यह बहुत सारे benefit है आपके लिए अभी प्रियोग करें और लाव उठाएं SSE का जो combat होता है वो Sunday में 12 बज़े होता है हर Sunday 12 पे होता है तो इसमें भी अगर आपकी rank अच्छी आती है तो आप scholarship जीत सकते है और यह आपके plus के normal से charge है जिनको आपको यहापे मेरा code आप apply करोगे दीपक सिंग वाईटी 10 और proceed कर जाएंगे जिससे आप plus जोईन कर सकते हैं मैं railway में plus पे पढ़ाता हूँ अगर आप चाहें तो railway plus जोईन कर सकते हैं वहाँ पर आपको हमारी detail class करने को मिरेगी तो यह सब आपके हित्मे है फिलाल के लिए तना ही रखेंगे बाकी मुलाकात करेंगे हम आपसे बहुत जल्द अपने अगले class में आज के लिए तना ही धन्यवाद नमस्कार बाई बाई